एक राजा अपने राज्य से एक लंबी यात्रा के निकलता है तो सारे गांव वाले उन्हें पानी के जहाज तक छोड़ने आते हैं। तो राजा जैसे ही पानी के जहाज पर चढ़ता है तो उसके गांव का एक आदमी उनके पास आता है और उनसे कहता है कि राजा साहब, जब आप जंगल से होते हुए जाएंगे तब आपको जंगल में दो फुट का आदमी मिलेगा और वह आदमी आपसे लड़ने के लिए चैलेंज करेगा, तो आप उसे जान से मारे बिना आगे मत बढ़ना। अब राजा उस आदमी की बातें मानकर यात्रा के लिए निकल जाते हैं। दो दिन बाद राजा जंगल में पहुंचते हैं। वो जैसे ही जंगल में पहुंचते हैं तो वह गांव का आदमी जो बोला था उन्हें दो फुट का वह आदमी मिल जाता है और उसने राजा को लड़ने के लिए चैलेंज करता है। अब राजा उस दो फुट आदमी से लड़ने के लिए तैयार हो गए और लड़ाई शुरू कर दी। थोड़ी ही देर में लड़ाई खत्म हुई और राजा जीत गया, लेकिन जब उसको जान से मारने की बारी आई तो राजा ने कहा, इस दो फुट के आदमी को मारने में कैसी महानता। राजा ने उस दो फुट आदमी को जिंदा छोड़कर आगे बढ़ गया। दो दिन बीते, वह आदमी फिर राजा के सामने आया, लेकिन अब वह आदमी चार फुट का था। उसने फिर से राजा को लड़ने के लिए चैलेंज किया। राजा ने चैलेंज एक्सेप्ट किया, लड़ाई खत्म हुई और राजा फिर जीत गया। लेकिन इस बार भी राजा ने उसे ये कहकर जिंदा छोड़ दिया कि इस आदमी को जान से मारने में कैसी महानता। दो दिन बीते, वह आदमी फिर से राजा के सामने आया, लेकिन अब वह आदमी छह फुट का हो गया था। उसने फिर से राजा को लड़ने के लिए चैलेंज किया, फिर लड़ाई शुरू हुई, फिर राजा जीत गया, लेकिन इस बार भी राजा ने उसे जिंदा छोड़ दिया। अब इसी तरह राजा उसे छोड़ता गया और वह आदमी हर बार दो दो फुट बढ़ता गया और एक दिन ऐसा आया कि वह आदमी राजा से भी बड़ा हो गया। उसने फिर से राजा को लड़ने के लिए चैलेंज किया, लेकिन इस बार राजा थोड़ा डर गया, लेकिन राजा फिर भी चैलेंज एक्सेप्ट किया। लड़ाई शुरू हुई, लेकिन इस बार राजा बहुत जख्मी हुआ। राजा का एक हाथ टूट गया, लेकिन राजा फिर भी उस आदमी को जैसे तैसे करके हरा दिया, लेकिन इस बार उसने इस आदमी को जिंदा नहीं छोड़ा, उसने उसे जान से मार दिया। अब आप मुझे बताइए महानता किसमें है? जब उस राजा को यह बोला गया था कि तुम्हें जंगल में तुम्हें दो फुट का आदमी मिलेगा जिसे जान से खम किए बिना आगे मत बढ़ना, फिर भी राजा ने उसे महानता दिखते हुए उस आदमी को जिंदा छोड़ता गया, जो कि आगे उसे बहुत भारी पड़ा और अपना एक हाथ भी गंवाना पड़ा। तो अब मैं आपसे कह रहा हूं कि आपके ज़िंदगी में कितनी भी छोटी से छोटी प्रॉब्लम आए उसे ख़त्म किए बिना आगे मत बढ़ना, क्योंकि कल को वही छोटी प्रॉब्लम आपके सामने बहुत बड़ी बनकर आ जाएगी और इन छोटी छोटी प्रॉब्लम को सॉल्व करने से आपको एक्सपीरियंस होता है और बाद में आपकी ज़िंदगी में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना आ जाए आप उसे भी बड़े आराम से सॉल्व करके आगे बढ़ जाना।